हेलो गाइस, कुछ इस तरह के सेंटेंस हम कभी-कभी बोलते हैं, जैसे कि उसकी बात हमारे सर के ऊपर से निकल जाती है, या फिर सब कुछ सर के ऊपर से निकल रहा है। गाइस, इस तरह के सेंटेंस में आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस किया होगा कि सर के ऊपर से निकल रहा शब्द का बार-बार यूज़ हो रहा है। चलिए गाइस, इसको समझने के लिए हम Structure देख लेते हैं। Structure subject plus helping verb plus go over plus possessive adjective plus head. Guys, go over का मतलब होता है सर के ऊपर से जाना या सर के ऊपर से निकल जाना। चलिए गाइस, पजेसिव को समझ लेते हैं। Possessive my, your, his, her, our, their. Guys, ये सभी पजेसिव हैं। Change go, goes, going, went, gone. Guys, ये सब सेंटेंस के अकॉर्डिंग चेंज होते रहेंगे। चलिए गाइस, इसको अच्छी तरह समझने के लिए एग्जाम्पल देख लेते हैं। उसकी बात हमारे सर के ऊपर से निकल जाती है। Her talks go over our head. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। सब कुछ सर के ऊपर से निकल रहा है। Everything is going over the head. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। सब कुछ तुम्हारे सर के ऊपर से निकल गया। Everything went over your head. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। रहने दो, सब कुछ तुम्हारे सर के ऊपर से निकल जाएगा। Leave it, everything will go over your head. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। जो भी वो पढ़ा रहा था हमारे सर के ऊपर से निकल रहा था। Whatever he was teaching going over our head. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। उसका भाषण तुम्हारे सर के ऊपर से निकल जाएगा। His speech will go over your head. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। राजनीति उनके सर के ऊपर से निकल जाती थी। Politics used to go over their head. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुम जो बोलते हो उसके सर के ऊपर से निकल जाता है। Whatever you say goes over his head. I hope guys videos को सीखने को मिला हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आप भी सेंटेंस बनाने की कोशिश कीजिएगा।
Hello everyone, my name is Vinod Singh. Welcome to my channel Vinod study centre. और वीडियोस को सीखने को मिला तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम रोज मिल सकें।